हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ माया, Swadveda में आपका स्वागत है। अगर कुछ मीठा और हेल्दी खाने का मन है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसे आप त्यौहार पर मिठाई के रूप में भी बना सकते हैं। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का बीटरूट या चुकंदर। इसको छील कर इस तरह से बारीक बारीक ग्रेट कर लेंगे और जो ये ग्रेट किया हुआ बीटरूट है इसको डालेंगे हम एक ग्राइंडिंग जार में। और बीटरूट को ग्राइंडिंग जार में डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिला रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने आधा कटोरी पानी लिया है। अब हम इसे मिक्सर में चला लेंगे और बहुत बारीक सा अच्छा फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल फाइन पेस्ट बन गया है। इसमें आपको बीट रूट के रेशे बिल्कुल नहीं दिख रहे हैं और बहुत ही स्मूथ पेस्ट बना है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी। मैं यहाँ पर टोटल ढाई कटोरी पानी यूज़ कर रही हूँ। तो लगभग एक कटोरी पानी तो मैंने इसे पीसने में यूज़ कर लिया और अब ये डेढ़ कटोरी पानी हम इसमें डाल रहे हैं। तो आप कोई भी कटोरी या कप ले सकते हैं। अब हम इसे एक बार फिर से मिक्सर में चला लेंगे। तो ये लीजिए, बीट रूट का जूस बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे अलग रख देंगे। अब हमें लेनी होगी एक कढ़ाई और इसमें लेंगे हम एक छोटे चम्मच घी। और जब घी गर्म हो जाएगा तब मैं इसमें डालूँगी थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़े से किशमिश, थोड़ी सी चारोली और थोड़े से बादाम लिए हैं और इन्हें हल्का सा भून लेंगे। तो ये देखिए, ड्राई फ्रूट्स अच्छे से भुन गए हैं। तो मैं इन्हें अब निकाल लूँगी। और ठंडा होने पर जो बादाम है इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लें। और जो ये घी बचा है ना कढ़ाई में, बस इसी में डाल देंगे हम एक कटोरी सूजी या रवा। और यहाँ पर कटोरी हमें सेम रखना है, जिससे हमने पानी लिया है उसी से हमें सूजी लेना है और आगे के मेज़रमेंट भी हम इसी कटोरी से लेंगे। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को करेंगे मीडियम और इसे चलाते हुए कंटिन्यूसली भुनेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा मुझे घी की कमी लग रही है तो मैं इसमें एक चम्मच घी और डाल रही हूँ। बस अब इस घी को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस सूजी को भुनेंगे। तो इसे तब तक भुनना है जब तक कि यह बिल्कुल इस कलर की ना हो जाए, बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर की। और इस स्टेज पर इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। तो ये देखिए, सूजी तो अच्छे से भुन गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे अलग प्लेट में निकाल लेंगे। और मैंने यहाँ पर इसी कढ़ाई को क्लीन कर लिया है। तो अब मैंने इसे फिर से चढ़ा दिया गैस पर। गैस ऑन कर देंगे और जो हमने बीट रूट का जूस बनाया है उसको हम इसमें डालेंगे और इस जूस को उबलने देंगे। जब तक जूस उबलता है तब तक एक थाली लेंगे और इस पर थोड़ा सा घी लेकर इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे।
तो अब चलते हैं हम जूस की तरफ। ये देखिए जूस भी बॉईल होने लगा है। इसे हमें लगभग दो मिनट तक पकाना है, जिससे कि जो इसमें स्मेल है वह निकल जाए। और दो मिनट के बाद गैस की फ्लेम को हम करेंगे कम और इस उबलते हुए जूस में डालेंगे भुनी हुई सूजी और इसे डालते समय लगातार चलाते रहें, जिससे कि लंप ना बने। और इसे लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे। तो इसी बीच अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे मेरी आने वाली नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आप देख सकते हैं कि सूजी धीरे-धीरे फूलने लगी है, जो मिक्सचर है वह गाढ़ा होने लगा है। तो जब यह इस स्टेज पर पहुंच जाए तब हम इसमें डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और इसका टेस्ट थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच नारियल का बूरा। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी इलायची, जिससे इसकी खुशबू और बढ़ जाएगी। और फ्रेंड्स, अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये लीजिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। अब बारी आती है sweetness की। तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे जिस कटोरी से हमने सूजी ली है उसी कटोरी से एक कटोरी शक्कर, और शक्कर को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर भी हमें गैस की फ्लेम को कम ही रखना है। ये देखिए शक्कर मेल्ट होने लगी है और शक्कर डालने के बाद भी हमें इसे दो मिनट तक चलाते हुए पकाना है, जिससे कि जो शक्कर है वह सूजी में अच्छे से मिक्स हो जाए। और इस स्टेज पर मैं इसमें एक चम्मच घी और डाल रही हूँ। इस घी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे थोड़ा सा पका लेंगे। हमें मिक्सचर को ज़्यादा ड्राई भी नहीं करना है। अगर हमने इसे ज़्यादा ड्राई कर दिया तो इसके पीसेस नहीं बनेंगे। बिल्कुल इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस तरह की रखनी है। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और जो थाली हमने ग्रीस करके रखी है उसमें इसे हम डालेंगे। आप इसे beatroot kesari या बीटरूट Rava Kesari या फिर रवा beetroot halwa भी कह सकते हैं। और इसे स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से हम सेट कर लेंगे और रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब यह ठंडा हो जाए तब हम इसे इस तरह से कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर इसे स्क्वायर पीस में कट किया है। आप अपने पसंद के कोई भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। तो मैं आपको एक पीस दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया पीस कट हुआ है। इसका कलर तो आप देख ही सकते हैं और इसका जो टेस्ट है वह बहुत ही लाजवाब होता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। Thank you for watching.